दोस्तों स्वागत है YouTube channel fish farming पर। आशा करते हैं आपकी भी मछलियाँ बरवार ले रही होंगी। एक दो दिन आप लोग भी होली का छुट्टियाँ मना रहे होंगे, फिर भी मछलियों पर आप लोग ध्यान दे रहे होंगे। खैर चलिए, एक दो दिन की छुट्टी के बाद कल से फिर से मछलियों पर आप अपना ध्यान केंद्रित करें। यह वीडियो होली के कल होकर के हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, इसलिए इस तरह का बात हम बता रहे हैं आपको। बहुत सारा कमेंट आया जो हम हार्वेस्टिंग का वीडियो दिए थे आपको, बहुत सारे तरह तरह का फिर से सवाल आया है। उन्हीं में से एक सवाल है दोस्तों कि सिल्वर कार्प मछली और बिग हेड मछली की पहचान कैसे करें। ये तो थोड़ा सा कठिन सवाल है। एक दोस्त का सवाल है वेदांता शर्मा कि आधे एकड़ में कितना स्क्वायर फीट होता है, ये ये जानना चाह रहे हैं। एक हमारे सब्सक्राइबर जाम सिंह है, फीडिंग में क्या खिलाए हैं सिल्वर कार्प को और बिग हेड मछली को, ये सवाल है इनका, जो मेरा वीडियो देख करके ये तीनों आदमी सवाल किए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से कुलदीप जी का जो सवाल है सिल्वर कार्प और बिग हेड में क्या अंतर है, उसी की जानकारी हम इस वीडियो में देने जा रहे हैं दोस्तों। कुलदीप गुर्जर जी हैं। तो हम कहना चाहेंगे दोस्तों कि सिल्वर कार्प मछली आपके तालाब के ऊपरी सतह में रहने वाली मछली है। उसी तरह से आपका बिग हेड मछली जो है यह भी आपके तालाब के ऊपरी सतह में, ऊपरी लेयर में वास करने वाली मछलियाँ हैं। ये दोनों मछलियाँ विदेशी कार्प है। इसकी उत्पत्ति चीन में शायद हुई थी, हंड्रेड परसेंट तो हम नहीं कह सकते हैं, फिर भी हम लोग का जो रिसर्च है उसके अनुसार इसकी उत्पत्ति चीन में माना गया है। यह भारतीय मछली नहीं है। यह मुख्य रूप से दक्षिण पूर्वी एशिया की मछली है, परंतु अब यह पूरे विश्व में उपलब्ध है। इसका पालन अब पूरे विश्व में किया जा रहा है, इंडिया में भी अच्छी तरह से किया जा रहा है। इसका शरीर समतल रंग का सिल्वर कलर का होता है और ऊपरी भाग स्लेटी रंग का होता है। यह हम सिल्वर कार्प मछली के बारे में ऐसे ही थोड़ी सी जानकारी दे दिए हैं क्योंकि उनका सवाल था। अब हम बात करते हैं, अगर हम इसका पालन करते हैं तो भोजन क्या ग्रहण करती है। तो जो भी मछलियाँ जो आपके तालाब के ऊपरी सतह में, ऊपरी लेयर में वास करती है, वह या तो जूप्लैंक्टन खाती है या फाइटोप्लैंक्टन खाती है। इसके भोजन पर आपको विशेष ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है। आपको सिर्फ यह ध्यान देना है कि हमारे तालाब में फाइटोप्लैंक्टन, जूप्लैंक्टन पर्याप्त मात्रा में बनते रहे तो आपकी मछलियों का बढ़वार बहुत अच्छी तरह से होता है। यह मछली आपके तालाब में अंडा नहीं देती है। इसको दूसरे विधि से जो सामान्य मछली पालक है वे इसकी ब्रीडिंग नहीं करा पाते हैं, हमको इसका सीड खरीदना पड़ता है। लेकिन मई और जून के महीने में यह अंडा देने के लिए तैयार हो जाती है। एक बार में लगभग एक लाख अंडे देती है। और आप अगर पालन करना चाहते हैं तो आप एक एकड़ में दो हज़ार सीड इसका स्टॉक कर सकते हैं। यह मछली सिल्वर कार्प मछली है, बहुत अच्छा बढ़वार इसका होता है। यह एक साल में चार के जी तक का बढ़वार आपको मिल जाता है। हमारे वीडियो में जो देख करके ये हमारे कुलदीप गुर्जर जी कमेंट किए हैं, उस वीडियो में देख रहे हैं लगभग दो केजी का मेरा सिल्वर कार्प मछली है, वह भी आठ महीने में ही हो गया है दो केजी, जैसा कि वीडियो में दिखाई दे रहा होगा आपको, जो देख करके आपने कमेंट किया है, बहुत सारे लोग वीडियो को देखे हैं। तो बढ़वार बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आप एक एकड़ के तालाब में दो हज़ार सीड इसका स्टॉक करते हैं तो उस पोजीशन में चार के जी तक यह हो जाती है। अगर चार के जी नहीं भी होती है तो साल भर में तो ढाई के जी ज़रूर हो जाएगी। तो दोस्तों ये सिल्वर कार्प में के बारे में हम कुछ जानकारी दे दिए हैं और जैसा कि हम शुरू में बताए हैं कि सिल्वर कार्प और बिग हेड में अंतर कर पाना बहुत मुश्किल काम है और ख़ास करके जब आप सीड खरीदते हैं उस समय अंतर करवाना बहुत मुश्किल काम है। उससे आपको कोई विशेष ये दिक्कत नहीं है। आप या तो सिल्वर कार्प पाल लें या बिग हेड पाल लें। ऐसे भी बिग बिग हेड का पालन करना अपने यहाँ इंडिया में बैन लग गया है उस पर। दो मछलियाँ हैं आपके जानकारी के लिए हम बता देते हैं, एक बिग हेड मछली है, दूसरा थाई मांगुर है, जिसका पालन करना अपने इंडिया में प्रतिबंध लगा दिया गया है उस पर। आप पालन नहीं करें तो ज़्यादा अच्छा है, फिर भी लोग पालते ही हैं। हम आपको ये सिर्फ कहना चाहते हैं कि एक तालाब में जिसमें आप सिल्वर कार्प का पालन करते हैं उसमें बिग हेड का पालन नहीं करें। और तीन मछलियाँ एक बार फिर हम बताते हैं, एक कतला मछली जो अपना इंडियन आईएमसी में आता है, इंडियन मछली है, और बिग हेड मछली और सिल्वर कार्प मछली है। ऊपरी सतह की मछलियाँ हैं। कोई भी आदमी जो अपने तालाब में पालन करना चाहते हैं सिर्फ इस इन्हीं तीनों मछलियों में से ऊपरी सतह के लिए एक ही मछली का चुनाव करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। या तो आप कतला का चुनाव करें, या सिल्वर कार्प का चुनाव करें, या फिर बिग हेड मछली का चुनाव करें। चलिए हम दूसरा कमेंट लेते हैं, एक वेदांता शर्मा जी का है। ये इनका सवाल था कि आधे एकड़ में कितना स्क्वायर फीट होता है। तो जैसा कि हम आपको बता देते हैं, कहीं-कहीं हो सकता है कि कुछ माप अलग-अलग जगह पर अलग-अलग होता है, फिर भी आप बीस हज़ार स्क्वायर फीट मान लें, मान लें अगर आपका बीस हज़ार स्क्वायर फीट का तालाब है तो यह आधे एकड़ का तालाब आप इसको मान सकते हैं। एक और कमेंट था जिसके बारे में हम आपको जानकारी दे देते हैं। जाम सिंह जी मेरे सब्सक्राइबर हैं, वे कहते हैं कि फीडिंग क्या कराए थे आप सिल्वर कार्प मछली को और बिग हेड जिसको बिग रेड भी कहते हैं। तो फीडिंग हम प्रेफर करते हैं आपको जो भी साधारण से साधारण कम लागत का फीडिंग है वही फीडिंग हम कराते हैं अपने मछलियों को। प्लैंकटन के लिए, जैसे बिग हेड के लिए, बिग रेड के लिए प्लैंकटन का निर्माण आपके तालाब में सही ढंग से होता रहे, इसके लिए गाय के गोबर का आप समय समय पर प्रयोग अच्छी तरह से करते रहें। और सिल्वर कार्प यह भी प्लैंकटन पर ही आपका डिपेंड करती है इसका व्यवहार, तो प्लैंकटन देते रहें। सबसे अच्छा स्रोत गाय का गोबर है प्लैंकटन के लिए। समय समय पर आप छिड़काव करते रहे गाय का गोबर का, बहुत अच्छा व्यवहार होगा दोस्तों। धन्यवाद, जानकारी अच्छी लगेगी। फिर भी जिस विषय वस्तु पर आपको वीडियो चाहिए आप कमेंट करके बताएंगे, हम आपके कमेंट का जवाब अवश्य देंगे, उस टॉपिक पर हम वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।